हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम लोग industrial Geography के अंतर्गत काफ़ी महत्वपूर्ण सिद्धांत जिसमें प्रीवियस ईयर 2020 में प्रश्न पूछा जा चुका है, इस सिद्धांत से संबंधित हम लोग काफ़ी बारीकी से बात करेंगे। साथ ही साथ हम लोग इससे संबंधित जो महत्वपूर्ण बिंदुएं हैं उस पर भी हम लोग इस पर चर्चा करेंगे। चलिए दोस्तों, बिना देर किए शुरू करते हैं। लेकिन यदि आप हमारे चैनल में नए हैं, पहली बार है, तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी आप लोग ज़रूर दबा दे दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग बात करेंगे स्मिथ महोदय के थियरी के बारे में, लेकिन उससे पहले एक चीज़ आप लोगों को मैं बता दूँ कि जो स्मिथ का थियरी है उससे पहले इसी से संबंधित स्थानिक सीमा की संकल्पना, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, स्थानिक सीमा की संकल्पना का प्रतिपादन सर्वप्रथम 1958 में रॉस्ट्रॉन नामक विद्वान ने किया था। रॉस्ट्रॉन नामक विद्वान ने इस थियरी को प्रतिपादन करने के पश्चात हमारा आगे स्मिथ का थियरी आता है 1966 में, जिसे सीमांत अवस्थिति विचारधारा के नाम से जानते हैं। यह थियरी आपका industrial location and area cost curve theory के नाम से भी जाना जाता है। साथ ही साथ इसे हम लोग स्पेस कॉस्ट कर्व और रेवेन्यू कर्व थियरी के नाम से देखते हैं। साथ ही जब 1971 में इनका पुनः संशोधन किया गया तो इसे हम लोग इंडस्ट्रियल लोकेशन थियरी के नाम से जाना गया है। इस सिद्धांत से आपका प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसलिए आप हमारे साथ जरूर अंतिम तक इस सिद्धांत के सभी बिंदुओं पर बने रहें। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस सिद्धांत में सबसे जो महत्वपूर्ण बात है कि यह सिद्धांत अल्फ्रेड वेबर के सिद्धांत का संशोधित रूप है। अल्फ्रेड वेबर का जो इंडस्ट्रियल लोकेशन थियरी है 1909 ईस्वी का, उस सिद्धांत का यहाँ पर आपको संशोधित रूप देखने को मिलता है स्मिथ का स्पेस कॉस्ट कर्व और रेवेन्यू कर्व थियरी में या सीमांत अवस्थिति विचारधारा में। इसे डीएम स्मिथ ने अपने अनुभव के आधार पर वेबर का सिद्धांत न्यूनतम लागत सिद्धांत में कुछ सुधार के आधार पर प्रस्तुत किया है। ध्यान दीजिएगा कि वेबर महोदय के सिद्धांत को स्मिथ महोदय ने अपने अनुभव के आधार पर इसमें कुछ सुधार किया और सीमांत अवस्थिति विचारधारा 1966 में प्रतिपादित किया। पुनः इसको 1971 में इसे संशोधित करके industrial Geography, industrial, अ, लोकेशन के नाम से भी इसे प्रतिपादित किया है। यह सिद्धांत जो है लॉस का बाजार क्षेत्र का नियम और वेबर का दोनों का प्रतिस्पर्धाओं में कम से कम लागत दृष्टिकोण को जोड़ता है। यानी कि लॉस का कैसे कहें तो लॉस का थियरी और वेबर का थियरी दोनों को इन्होंने स्पष्ट करने का कोशिश किया है।
स्मिथ ने अपने सिद्धांत में कहा है कि लागत जहाँ कम होगा, जहाँ हमारा लागत कम होगा, यानी इन्वेस्टमेंट, कॉस्ट इन्वेस्टमेंट जहाँ पर कम होगा और प्रॉफिट हमारा जहाँ पर होगा वहीं पर उत्पादन, यानी प्रॉफिट जहाँ पर ज़्यादा होगा, लागत जहाँ पर कम होगा, वहीं पर हमारा उद्योग स्थापित होंगे। इनके थियरी के कुछ मान्यताएँ हैं, साथ ही साथ कुछ कर्व के बारे में इन्होंने बात किया है। तो चलिए एक एक करके उन सभी चीज़ों को हम लोग देखते हैं। इनकी प्रमुख और पहली मान्यता है कि इनका उद्देश्य था लाभ कमाना। इनका उद्देश्य क्या था? लाभ कमाना उद्देश्य था। इसीलिए उन्होंने अधिकतम लाभ के स्थान में ही उद्योग स्थापित करने का बात किया कि जहां अधिक से अधिक लाभ हो, जहां अधिक से अधिक लाभ हो, वहीं हम उद्योग की स्थापना करेंगे। दूसरी बात है कि इनका मानना था कि सबसे अधिक लाभ कहाँ मिलेगा, सबसे अधिक लाभदायक स्थान कौन सा है, तो वो कहते हैं जहाँ कुल लागत से कुल राजस्व अधिक हो वहीं हमारा सबसे अधिक लाभ होगा। यानी जहाँ पर हमारा कुल लागत, अब कुल लागत क्या होता है, कहने का मतलब है कि कुल लागत में वस्तु का उत्पादन से लेकर उनमें लगने वाले सभी खर्चों को शामिल किए जाते हैं। लगने वाले कुल खर्चों को ट्रांसपोर्ट कॉस्ट से लेकर लेबर कॉस्ट से लेकर जितने भी हम कच्चे माल देते हैं सभी चीज़ों को उसमें शामिल करते हैं और शामिल करने के बाद उसमें जो लागत होता है वही हमारा कुल लागत कहलाता है। और कुल लागत से कुल राजस्व जब अधिक होगा, जब मांग अधिक होगा, जब प्रॉफिट अधिक होगा, जब रेवेन्यू जनरेट अधिक होगा, तभी हमारा उद्योग स्थापित होने का आदर्श स्थान माना जाएगा। तीसरी मान्यता है इनका कि ये मानते हैं कि उत्पादन, उत्पाद वस्तु की लागत और इसकी लाभ में स्थानिक भिन्नता से परिचित है। यानी जो हम लागत लगा रहे हैं और जो उनके लाभ हो रहा है, दोनों स्थान के हिसाब से जो भिन्नताएं हैं उससे भी हमें परिचित होने की आवश्यकता है, तभी हम उद्योगों का स्थापना सही तरीके से कर सकेंगे। ये आगे कहते हैं कि उत्पादन लागत के स्रोत निश्चित हो, यानी कि भूमि, पूंजी, श्रम जैसे स्रोत है उत्पादन लागत के, जहाँ से प्रॉफिट हमें देखने को मिलते हैं, वो हमारा क्या होना चाहिए, वो हमारा निश्चित होना चाहिए, तभी हमारा उद्योग स्थापित होने में आसानी होगी। साथ ही साथ सप्लाई जो है अनलिमिटेड होनी चाहिए, जो भी वस्तु का हम उत्पादन कर रहे हैं उसका सप्लाई भी अनलिमिटेड होनी चाहिए, तभी उसका अच्छे तरीके से उद्योग का विकास हो सकता है। साथ ही साथ ये भी स्मिथ महोदय कहते हैं कि मांग सभी स्थान पर स्थित हो, ऐसा नहीं है कि एक क्षेत्र में ज़्यादा मांग है तो दूसरे क्षेत्र से कम मांग है, कहीं और कम मांग है, अपितु मांग जो है ठीक है, अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग तरह की मांग होंगी, लेकिन ये क्या है, स्टेबल होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि यहाँ से दो दिन मंगाया गया, यहाँ से भी पहले दो दिन फिर दो दिन, पता चलता है कि बड़े वाले क्षेत्र से एक भी दिन नहीं बनाया मंगाया जाता है, फिर यहाँ से एक दिन मंगाया जाता है, यहाँ से मंगाया ही नहीं जाता है। अनस्टेबल नहीं हो, जो भी वस्तु का मांग हो स्थिर मांग होनी चाहिए। फिर आगे है कि कोई भी फॉर्म किसी अन्य स्थान के फॉर्म को प्रभावित नहीं करता हो, यानी कि यह ध्यान देना है कि एक स्थान का फॉर्म उद्योग दूसरे स्थान के उद्योग को प्रभावित ना करे। ध्यान दीजिए, नहीं करती है, प्रभावित नहीं करेगा तभी उद्योग अच्छे तरीके से स्टेबल हो सकेगा। उसके बाद कहते हैं सभी उद्यमी समान रूप से कुशल होते हैं। जितने भी उद्यमी होते हैं सभी क्या है, समान रूप से कुशल हो, एक्सपर्ट हो। अगर आपके पास एक्सपर्ट आदमी नहीं है, एक्सपर्ट श्रमिक नहीं है, तो आपका उद्योग का स्थापना सही तरीके से उनका विकास नहीं हो पाएगा। तो इन सभी के आधार पर आपको स्मिथ ने कुछ अपने सिद्धांत को प्रस्तुत करने के लिए आरेख का प्रयोग किया है। इस आरेख को हम लोग देखेंगे जहाँ से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछा है और यहाँ से क्वेश्चन बन ही जाता है, हर बार क्वेश्चन बनता है। चलिए आरेख पर हम लोग थोड़ा सा चर्चा कर लें। देखिए इन्होंने तीन कंडीशन बताया है। कंडीशन ए में इन्होंने क्या कहा कि cost vary and revenue constant, यानी लागत में भिन्नता होगी, राजस्व स्थिर होगा। देखिए इतना थियरी बाद में पढ़ेंगे, पहले हम लोग इस कर्व के माध्यम से ही यहीं पर देख लेते हैं कि लागत में भिन्नता और राजस्व स्थिर है। अब देखिए यहाँ पर ये जो है आपका कॉस्ट प्राइस है और ये जो है आपका डिस्टेंस है, ठीक है। ये जो आपका है ये डिस्टेंस को दिखा रहा है कि जैसे जैसे दूर जाते हैं कैसे हमारा वेरिएशन हो रहा है। यहाँ पे ये जो कर्व है, पहला कर्व जो है ये, इस कर्व को हम लोग कॉस्ट कर्व कहते हैं। लेकिन ध्यान देना है कॉस्ट कर्व क्या हो रहा है, वेरी कर रहा है। वेरी कैसे कर रहा है, आपका यहाँ पे ऊपर है, धीरे धीरे करके नीचे आ गया, डाउन हो गया लागत, फिर धीरे धीरे करके लागत बढ़ गया, तो ये कॉस्ट वेरी कर गया। रेवेन्यू यानी राजस्व जो हमारा है ये देखिए कांस्टेंट है इस लाइन में। तब जो ये कांस्टेंट है और ये कॉस्ट वेरी कर रहा है, तो जहाँ पर उत्पादन का सिद्धांत क्या बताता है इंडस्ट्री लोकेशन में कि जहाँ पर लागत कम हो, रेवेन्यू ज़्यादा हो, वहीं पर हम उद्योगों को लगाएंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कांस्टेंट हमारा है रेवेन्यू, यहाँ पर लागत हाईएस्ट जा रहा है, तो यानी कि इस सेक्टर में हमारा हानि होगा, यहाँ पर लाभ जो है नहीं होगा, यहाँ हानि होगा। ठीक उसी प्रकार यहाँ भी सेम कंडीशन है, यहाँ भी आपको हानि देखने को मिलता है, लेकिन लागत और रेवेन्यू के आधार पर फ़ायदा कहाँ है। आप देखिए ओ वाले बिंदु में, इस बिंदु पर आप देखिए यहाँ पर जो कॉस्ट है काफ़ी कम लग रहा है, लेकिन रेवेन्यू वाला स्थिर है यहाँ पर ज़्यादा है। तो आप कह सकते हैं कि ये जो सेफ है, इस सेफ में हमारा एक उपयुक्त दशा है इंडस्ट्री स्थापित करने का। तो यही जो एक सेफ होता है ओ वाले बिंदु, ये आदर्श दशा माना जा रहा है, ये लागत की भिन्नता और राजस्व स्थिरता में, इसीलिए इसका सेफ भी बनता है भी सेफ का। आप देख सकते हैं इसका सेफ जो बन रहा है भी सेफ का बन रहा है। तो कह सकते हैं कि जहाँ पर लागत में भिन्नता होगा, कॉस्ट हमारा वेरी करेगा, फ़ायदा हमारा एक जैसा रहेगा, तो हम वहीं उद्योग लगाएंगे जहां कॉस्ट कम लग रहा है। क्योंकि वेरी करेगा तो वेरी करेगा तो कहीं ज़्यादा कहीं कम, जहां पर कम है वहीं पर उद्योग स्थापित हो जाएंगे। चलिए इनके थियरीज को हम थोड़ा सा देख लें इस ग्राफ के। पहला है कि इसमें लागत में भिन्नता तथा राजस्व में स्थिर यानी मांग स्थिर फायदा स्थिर को दिखा रहा है। दूसरा थियरी में कहता है कि जब लागत राजस्व से अधिक होता है, जब लागत, ये लागत है जब राजस्व से अधिक होता है तो उद्योग फर्म को नुकसान होगा। आप देख सकते हैं कि लागत हमारा यहाँ है, सॉरी यहाँ पर हमारा रेवेन्यू है और यहाँ पर इतना ऊंचाई में लागत है, तो ये जो सेक्टर है ये जो है हानि को दर्शा रहा है। ए और बी, बी का जो इस पोर्शन में हानि है, ए का जो ये पोर्शन है ये पूरा हानि है। कारण ये है कि रेवेन्यू स्थिर है, कॉस्ट अधिक लग रहा है, रेवेन्यू वही है तो हमारा हानि है। उसके बाद कहता है कि जब जहाँ लागत कम होगा, लागत कहाँ कम है, यहाँ कम है, राजस्व अधिक होगा, राजस्व देख लीजिए यहाँ पर अधिक है तो लाभ होगा, तो मिल रहा है लाभ हमें यहाँ पे पूरा ए कर्व में। इसे केस ए का आदर्श दशा ए और बी के बीच ओ है, ठीक है, ये स्टेटमेंट है ए और बी के बीच केस ए में यह हमें दिखता है। जब न्यूनतम लागत का समाधान वेबर के सिद्धांत को यहाँ पर समाधान करने का कोशिश किया गया है डीएम स्मिथ महोदय, इसीलिए इसका जो सेफ है भी सेफ का यहाँ पर बनता है। दूसरा केस देखिए क्या है, पहला केस में क्या हुआ कि लागत हमारा वेरी किया, ठीक है, लागत हमारा क्या हुआ पहला सेप में वेरी किया और राजस्व जो है स्थिर रहा। दूसरा केस में, केस बी में क्या होता है कि हमारा राजस्व में, यानी कि ये जो राजस्व रेखा है, मांग की रेखा है, लाभ की रेखा है, आय की रेखा है, ये हमारा वेरी कर रहा है, लागत हमारा ये जो रेखा है स्थिर कर रहा है। तो आपको मैंने अभी बताया कि ये जो है जहाँ पे कॉस्ट ज़्यादा हो, लागत कम, लागत ज़्यादा हो और फ़ायदा कम हो, यहाँ पर उद्योग नहीं लगेंगे, हानि होगी यहाँ पर, और यहाँ भी आपका हानि। लेकिन देखिए कि भले ही कॉस्ट स्थिर है तो ऐसे में आय हमको ये जो ग्राफ है यहाँ पर ज़्यादा प्राप्त हो रही है, तो ये जो आय ज़्यादा प्राप्त हो रही है तो ये जो पूरा सेक्टर है यही सेक्टर हमारा होगा केस बी का आदर्श दशा इंडस्ट्री का, यानी ए और बी के बीच यहाँ भी आपका ओ का ही दशा ऑप्टिमम लोकेशन है जहाँ पर हाईएस्ट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। यानी हर जगह, अब थियरी में आते हैं, हर जगह लागत, लागत हर जगह समान है, लेकिन राजस्व में स्थानिक भिन्नता है। आपको ग्राफ में दिख भी रहा है, राजस्व दूरी के अनुसार घटता है। यहाँ जैसे राजस्व है धीरे धीरे बढ़ा ए और बी के बीच में, फिर धीरे धीरे करके घट गया। केस ए के विपरीत है, यानी जो कर्व बनेगा वो भी विपरीत बन रहा है। केस ए का विपरीत बी केस है, तो यहाँ पर यह भी एक जो है आपका समझने वाली बात है कि कैसे विपरीत है। तीसरा है कि फिर से और ए और बी के बाहर फॉर्म राजस्व कमी का नुकसान है, यानी यहाँ भी नुकसान है और इस बेल्ट में भी नुकसान है। आदर्श दशा कौन सा है, ओ है, और आपका यहाँ पर उल्टा भी या फिर कहें ए का आकार बन रहा है। केस सी में हम लोग आते हैं, केस सी पर थोड़ा सा चर्चा कर लें। केस सी देखिए तीन केस है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। केस सी क्या कहता है, केस सी कहता है दोनों वेरी करेगा, राजस्व भी वेरी करेगा और लागत भी वेरी करेगा, बोथ रेवेन्यू और कॉस्ट वेरी। तो ये दोनों जब वेरी करेगा तो यही हमारा हो जाता है यही हमारा हो जाता है तीसरा केस में। और इसमें देखिए, अगर इसके ग्राफ को पहले हम लोग देख लें तो ये देखिए इसका ग्राफ, जिसमें आप देख सकते हैं कि ये जो कर्व है ये रेवेन्यू का कर्व है और ये जो कर्व है ये आपका कॉस्ट का कर्व है। ये ए और बी की भी सेम कंडीशन है, यहाँ कॉस्ट ज़्यादा लग रहा है, रेवेन्यू कम हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ से इसके बाहर हानि होगा। फ़ायदा हमको ढूंढना है यहाँ पर बी में और ए में। यहाँ पर देखिए सबसे ज़्यादा बेनिफिट आपको बी में मिल रहा है और सबसे कम बेनिफिट आपको ए में मिल रहा है, ठीक है। तो इस दोनों में तुलना करें तो हम लोग जानते हैं जहाँ ज़्यादा प्रॉफिट होगा कम लागत से वहीं जाएंगे। यहाँ भी कम लागत है लेकिन इसके तुलना में यहाँ प्रॉफिट कम है इस रेंज में, इसीलिए यहाँ जो दशा है ये बी की दशा उपयुक्त होगी। देखिएगा यहाँ पे आई इसने स्मिथ महोदय ने आइसो कॉस्ट लाइन का प्रयोग किया। आइसो आइसो कॉस्ट लाइन शब्द का इन्होंने प्रयोग किया है, आइसो कॉस्ट लाइन, ये समान लागत के दर्शाने का कोशिश किया है, समान लागत की रेखाओं को दर्शाने वाला रेखा आइसो कॉस्ट लाइन, ठीक है। चलिए इनके थियरी को हम लोग देख लें। थियरी में वही बात होगा आपको कि वास्तविक दुनिया में लागत और राजस्व दोनों में भिन्नता होती है। केस थ्री वास्तविक दुनिया के लिए वर्तमान समय के लिए परफेक्ट है। अधिकतम लाभ ए पर प्राप्त होता है जहां लागत में कमी होती है, ठीक है। ए आपका जहां लाभ अधिक देता है। यदि बी में ग्राफ देखा जाए तो बी बिंदु अधिकतम राजस्व को दर्शाती है। लाभ आपका यह है बट राजस्व भी तो अधिकतम आपका बी है, इस हिसाब से आपका लाभ का मकसद भी बी में अधिक हो जाएगा। ए बी फॉर्म बाहर का जो आपका जाता है वो हानि को दर्शाता है। तो इस तरह करके अगर देखा जाए तो लागत और मूल्य प्रवणता जितनी अधिक होगी स्थानिक भिन्नता उतनी ही अधिक होगी, स्थान का विकल्प उतना ही अधिक स्थानीय होगा। ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट थियरी था। स्मिथ के थियरी से आपका सवाल हमेशा बनता है और प्रीवियस ईयर में भी इसके ग्राफ से पूछ दिया गया था। तो आप इस थियरी को बार बार देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी तक ये थियरी पहुंच सके। साथ ही साथ दोस्तों आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि थियरी आपको कैसा लगा है, क्योंकि आने वाले दिनों में मैं industrial Geography के सभी थियरी को आपके पास लेकर आऊँगा। लेकिन अभी तक यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।